Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft excel को लेकर के है। और Microsoft Excel में जैसे कि मैंने गूगल शीट में सिखाया Percentile निकालना, इसी तरीके से हम देखेंगे कि percentage में और Percentile में डिफरेंस थोड़ा सा देखेंगे कि तरीके क्या है निकालने के। जैसे आप percentage कैसे निकालते हैं, ठीक है, और फिर Percentile कैसे निकालेंगे, दोनों को देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले excel को ओपन करना है। हमारे पास ये पहले से बना बनाया रिकॉर्ड यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो इसी में हम देखेंगे percentage और Percentile, ठीक है। तो अभी क्या करना है, यहाँ पर पहले मैं यहाँ पे चारों तरफ बॉर्डर लगा देता हूँ और ये जो है यहाँ पे टोटल करते हैं। तो कोई भी फॉर्मूला is equal to से ही स्टार्ट होता है, सम का फॉर्मूला लगाएंगे और यहाँ पर यहाँ तक जाके सेलेक्ट कर लेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर करेंगे, यहाँ पे टोटल आ जाएगा। टोटल आ गया, डबल क्लिक करते हैं तो ये हमारा टोटल सबका आ जाएगा एक ही बार में, बार बार निकालने की जरूरत नहीं। यहाँ पे देखिए एवरेज, एवरेज जो है यहाँ पे एक और फॉर्मूला आपको मिल जाता है और एवरेज को कैलकुलेट करने के लिए एवरेज का फॉर्मूला लगाइए इस तरीके से और सेलेक्ट करिए, फिर ब्रैकेट को क्लोज करिए, ठीक है। ध्यान रखना है कि आपको टोटल नहीं सेलेक्ट करना, ठीक है, और एंटर करिए। तो यहाँ पे देखिए एवरेज भी आ गया है। अब सबका percentage देखेंगे। देखिए कभी कभी हम लोग percentage percentage और Percentile दोनों को एक ही समझ लेते हैं, ये गलती आप मत करिएगा, ठीक है। percentage अलग है और Percentile अलग है, तो दोनों अलग अलग चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि दोनों एक ही है। तो आप जो है दोनों को एक ही समझने की भूल मत कीजिएगा, ठीक है। दिखाता हूँ कैसे दोनों को अलग अलग तरीके से आप निकालेंगे, ठीक है। तो जैसे एवरेज जितना आता है ना उतना ही percentage भी आएगा, लेकिन तरीका अलग। देखिए एवरेज का तो बना बनाया फॉर्मूला मिल जाता है, लेकिन क्या कोई percentage का फॉर्मूला है? तो यहाँ पे जैसे ही पी ई आर टाइप करते हैं तो यहाँ पे आपको percentile dot E X C मिल रहा है, यहाँ पे आपको percentile dot I N C मिल रहा है, यहाँ पे आपको percent rank dot E X C मिला, लेकिन पर्टिकुलर परसेंट का कोई फॉर्मूला ही नहीं है। तो फिर परसेंट कैलकुलेट कैसे करें? तो मैनुअल जो फॉर्मूले बने हुए हैं उन्हीं की मदद से हम करेंगे। तो कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले टोटल को सेलेक्ट करेंगे, कर लिया। टोटल का सेल एड्रेस जो है यहाँ पे आ चुका है, देख सकते हैं आप, टोटल का सेल एड्रेस भी यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्योंकि percentage हंड्रेड पे ही कैलकुलेट होता है तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कीजिए, ठीक है। तो मल्टीप्लाई तो कर दिया, लेकिन अपॉन लगाइए, डिवाइड का साइन लगाइए, ठीक है। और अब देखिए कितने सब्जेक्ट हैं, ये पहला, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, यानी पांच सब्जेक्ट हैं और हर सब्जेक्ट अपने आप में हंड्रेड मार्क्स का है। तो यहाँ पांच सौ से डिवाइड कर दीजिए, देखिए एवरेज और percentage सेम आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों सेम आ रहा है, ठीक है। लेकिन अब इसको डबल क्लिक करिएगा तो सबका आ जाएगा। लेकिन अब Percentile के पीछे क्या कहानी है, ये समझने वाली बात है कि Percentile के पीछे क्या कहानी है। तो यहाँ पर आप फॉर्मूला लगाइए, आपको is equal to लगाना है, ठीक है, is equal to लगा लिया। अब क्या करना है, अब हम यहाँ से percentage को ही सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे पहले फॉर्मूला लगाएंगे Percentile का, P E R C E N T I L E. तो ये यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मूले नजर आ रहे हैं, लेकिन नीचे आइएगा और यहाँ पे Percentile को सेलेक्ट कीजिएगा। अब यहाँ पे अरे कह रहा है, तो ये अरे हमको पहले सेलेक्ट कर लेना है यहाँ तक। ध्यान रखिएगा टोटल को नहीं सेलेक्ट करना, ठीक है। तो अरे ये हमने कर लिया सेलेक्ट। अब यहाँ पर देखिए थ्री सेवन पॉइंट फोर है, यानी थर्टी सेवन पॉइंट फोर है, एवरेज भी इतना ही आया है, percentage भी इतना ही आया है। तो थर्टी सेवन पॉइंट फोर के लिए पॉइंट थ्री सेवन लगाएंगे। क्या लगाएंगे? पॉइंट थ्री सेवन। क्या लगाएंगे? पॉइंट थ्री सेवन हो गया, ठीक है। और अब क्या करना है आपको, ब्रैकेट को करना है क्लोज और एंटर प्रेस करना है, तो ये आपका Percentile आ जाएगा। इस तरीके से आप Percentile चाहे तो निकाल सकते हैं। I hope कि आपको बात समझ में आई होगी कि ये कैसे निकालना है, ठीक है। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं फिर, ठीक है। Thank you for watching this video.